एक लड़का जो लड़की को बच्पन से प्यार करता है पर उस लड़की ने हमेशा उसे मैनुपिलेटी किया इनकी लोग स्टोरी का अंद क्या होगा हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको ग्रेट एक्स्पेक्टेशन ही 1998 की एक रोमेंटिक हॉलिवड मुवी एक्स्पेक्टेशन करने वालो हूँ बन कर दिया वो कहता है मेरे बारे में किसी को भी कुछ भी मत पता ना अगर तुमने बता दिया तो तुम्हें मैं मार डालूंगा फिन जब शान्त हुआ दो साथ मिनों से गा जाओ और मेरे लिए कुछ फूड वेगरा लेकर आओ वो एक क्रिमिनल है जो जेल से भाग चुक वे कुछ अलग लग रहा है क्या हुआ फिन को लग रहा था कि सिस्टर के बॉइफरेंड को बता दिना चाहिए पर वो कुछ भी नहीं कहता उस आदमे ने उसे खाना और बोल कटर लाने के लिए खा था राद में फिन सब चीज़े लेकर उस क्रिमिनल के पास भोज गया उस पुछा तुम यहां कर रहे हो फिन गयाता है कि मैं ऐसे हैंग आउट कर रहा हूं तो पुलिस उसे लेकर जाकर उसे घर छोड़ देते हैं घर आने पर फिन अपनी सिस्टर के बॉइफरेंड के साथ जिसका नामे चो काम पर जाता है इनके स्टेट के सबसे अमीर लेड़ी क घर पर इन्हें काम करने के लिए जाना था जब यह लेड़ी यंग थी तो उसके शादी में उसका गुरूम उसे छोड़कर चला गया था उसके बाद से वो पागल हो गई इसी वज़े से उसका घर तहसनेस पड़ा हुआ था इसी का काम फिन और जो करने वाले थे जो घर मे गया और फिन बाहर ही रूख गया वही गार्डन में फिन ने एक लड़की को नोटिस किया वह चानक से वहाँ से चली भी गई थी जो घर में गया और उसके लिए पैसे रखे हुए थे कोई भी काम उसे नहीं करना पड़ा तो उस लेड़ी पर बहुत अस्ता है घर आने पर फिन देखता है कि वो क्रिमिनल पकड़ा जा चुका है अगली दिन फिन उस लेड़ी के पास गया इस लेड़ी का नाम था नोरा वहाँ पर वो नोरा की ग्रैंट डॉटर एस्टेला से मिला जो बहुत ही ब्यूटिफुल थी नोरा फिन से मिलती है और डारी लिए उसके पोट्रेट बनाते हुए उससे पूछती है तुम्हें इस्टेल के बारे में क्या लगता है फिन कहता है कि वो बहुत ही ब्यूटिफुल है नोरा कहती है तुम अभी इससे प्यार में हो उससे प्यार करना मत वो सिर्व तुमारा दिल ही तोड़ेगी तुम उसके पीछे पानी पीती है उसने फिन को भी ट्राय करने के लिए कहा फिन जब वे ट्राय कर रहा था तब एस्टेला उसे किस कर लेती है उसे बहुत अच्छा लगा इस मुवमेंट को कैप्चर करने के लिए घर जाकर उसकी पेंटिंग मनाता है इसके बाद एक दिन उसकी सिस्टर उसे गुल मिलने लग गए थे इसी तरीके से ये दोनों बड़े हो गए एक दिन एस्टेला को पार्टी में जाना था पर नोरा उसे मना करें थी क्योंकि पार्टी होने की बाग उसे वापस लाने के लिए कोई भी नहीं था फिन कहता है मैं उसके साथ जा सकता हो एस्टेला कोई सही नहीं लगता पर वहाँ जाने का उसका यही ऑप्शन था इस पार्टी के लिए फिन बहुत ही एक्साइटेड हो गया अच्छा सा सोट वेगरा पहन कर जब वो इस पार्टी में पहुचा तो गेस लिस में उसका नाम नहीं है एस्टेलार ने जान बुझ कर किया था पर वो पार्टी में बोर हो चुकी थी तो बाहर आकर फिन से मिलती है कहती है मुझे कही लेकर चलो फिन फिर उसे अपने घर लेकर आया फिन ने बनाए हुए सारे ड्रॉइंग्स उसने देखे उसे बहुत यह अच्छे लग ज我說 यह पूँख से पूशती है क्या तुम्हें मैरे हे इस तरीके से अच्छे लगती है फिन ने हाग कहा तो गहती है तुम्हें और क्या अच्छा लगता है वो उसके पास आगे फिन उसे टच करने लगता है एस्टेला ने उसे किस कर लिया तुरन बाद उससे वो दूर चली गई फिन कहता है कि हुआ क्या उसे लेट हो चुका था तो अब घर जाना था कुछ फिन में बोलकर यहां से वो चली जा दिया वजपन से लेकर आज तक फिन को इसी तरह के से वो ठ्रीट करती है कभी उसके बहुत ही करीब आगे तो बहुत दूर चली गई एक दिन जब फिन एस्टेला से मिलने के लिए उसके घर अपर आया तो आसपास कही भी नहीं थी नोरा ने फिन से बात किये कहती है मेरी शादी में मेरा बॉइफरेंड मुझे छोड़ कर चला गया था वो ऐसा कर गैसे सकता था आदमें बहुत ही घटेया होते है उन्हें उसके लिए भूगदना पड़ेगा मैंने जो गलती की एस्टेला कभी भी नहीं करेगी उसने फिन को बताया कि अपनी एजुकेशन के लिए स्विजर लैंड चली जा चुकी है चलाने फिन को इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं था फिन बहुत ही जादा हार्ट ब्रोकन हो जाता है उसकी प्यारा से फेट चली गई थी अपने आपको उसने काम में डाल दिया पेंटिंग करना भी छोड़ दिया था वो गहता है अब मैं खुद को खड़ा करूंगा अच्छे से उसने फिशिंग विगरा सीखिया जैसे टाइम बिता गया वैसे वो इमोशनली स्टेबल था एक दिन अचानक से एक लॉयर उसके पास आता है उसने उसे का मैरे इंपलॉयर ने तुमारी कुछ पेंटिंग्स देखी है वो तुमें नुई यॉक बुलाना चाहता है तुमारा एक्जिबिशन रखना चाहता है फीन को लगता है कि आदमी फेक है इसा कुछ भी नहीं हो सकता पर उस लॉयर ने उसे डारेक्ली थाउजन डॉलर्स और फ्लाइट टिकिट दे दिया एस्टेल आके जाने के बाद फीन ने पेंटिंग्स छोड़ दी थी अब वो एक काम नहीं करना चाता था पर थोड़ा सोचने के बाद इसके लिए रेडी हो जाता है उसे लगता है कि इस सब अरेंज करने वाली नुरा ही होगी तो उसे मिलने के लिए हो गया काम को जज़ करेंगे आर्ट गैलरी की मैनेजरों से कहती है मुझमें तुम्हें आर्टिस दिखता है तुम्हारे पास एट वीक्स है इसमें कुछ तुम ट्रॉख कर सकते हो या सेकंड ऑप्शन या नुई रॉक में घूम लो जैसे आये थे वैसे वापस चले जाओ फिन को अ उसके पास वापस आ रहा है तो इस उपर्चुनिटियों को जाने नहीं देगा एक जगा पर उसने फाउंडन का टैप देखा जिस तरीके से पानी पीते हुए एस्टेल के साथ उसकी फरस्ट कीस हुई थी उसी तरीके से यहाँ पानी पीने लग जाता है फिर से एस्टेल उसी के साथ पानी पीती है इतने सालों बाद यह फिर से मिले एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश थे एस्टेल ने फिन को कल एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया अगले दिन एक्साइड़ेड होकर फिन वहाँ पर पहुश गया एस्टेला फिन को अपने सब फ्रेंड बनाए बॉइफ्रेंड यह सब चीजे देखकर नर्वस हो गया था एक दिन ऐसे ही बिना वताय एस्टेल फिन के घर पर पहुश गई उसे उसकी पोट्रेट बनाने के लिए गहती है बोरो न्यूड हो गई फिन भी उसके बहुत सारी ड्रॉइंग्स बनाता है जितना टाइ कुछ भी फिल नहीं होता एस्टेला ने कहा कि बच्पन से मुझे एक ही बात पता है इस सारा वर्ल्ड मेरा एनिमी है उसे लाइफ में कुछ भी होप मिलने नहीं वाला फिन कहता है कि तुम अपने बारे में बहुत ही गलत सोचती हो तुम भी फिल गरती हो फूल हो मैंने सा इसी हो वैसे ही हो एस्टेला को इस सब चीज़े सही नहीं लगते उसे लगता है कि लोग कभी भी बदलते नहीं इसके बाद जब फिन घर पर था तो एस्टेला का बॉइफ्रेंट उसके पास आया उसने एस्टेला की निव ड्रॉइंग्स वहा देखिए वो गहता है कुछ भी बोल नहीं सकता था नेक्सिन में फिन को उसके एक्जिविशन के मैनेजर ने बुलाया हुआ था वो उसे बहुत ही बड़ा स्टूडियो देती है फिन भी एक्साइडेट था वो गयता है सारे नुई-york में मेरी पबलिसिटी होनी चाहिए हमेशा उसने इस वर्ल ये दोनों पार्क में आये हुए थे इन्होंने बहुत सारी बाती की इसके बाद एस्टेला फिन से कहती है मैरे बॉइफ्रेंड ने मुझे प्रपोस किया फिन इस बात से हर्ट हो जाता है पूछता है तुम ये सब चीज़े मुझे क्यों बता रही हो वो गुसा था क्योंक उसे कहना नहीं चाहिए था वो इस तरीके से उसे जाने नहीं दे सकता हर जगहापर उसनों उसे ढूंड़ा एस्टेला अपने बाफरेंड के साद एक डेट पर गई हुई थी वह पर वो पहुच गया बाफरेंड के सामने उसका हाथ पकड़ कर उसके साद डांस करने लगत कि मेरी एक्जिबिशन तक तुम वापस आ जाओगी एस्टेला कहती है मैं तुम्हारा एक्जिबिशन मिस नहीं कर सकती है इसके बाद बहुत दिन हो गये फिन का एस्टेला से कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं हुआ एक्जिबिशन का डे आ जाता है यहाँ बर हर जगा वो एस्टेला कोई ढून रहा था वो बहुत ही डिस्टब हो गया तभी जो ने आकर उसे सप्राइस किया फिन सप्राइस हो था पर फिर भी एस्टेला की वज़े से वो डिस्टब था यहाँ इस पार्टी में जो सबसे मिल जो के कबड़े फिन को अच्छे नहीं लगे जो बहुत ही प्राउट थे वो सबसे कह रहे थे कि फिन बहुत चोटी से टाउन से है बर फे भी इतने बड़े शहर में इतना बड़ा एक्जिबिशन उसका है फिन नहीं चाहता था उसे कोई भी जज़ करें इसलिए इंबरस् तो इस बात पर फिन डारेटली उस पर चिला पड़ा फिन को जो लगता है यह जो ने रियलाइस किया वो वेचारे हार प्रोकन थे फिन उनके पीछे गया पर वो कहते है जो भी तुमें सक्सेस मिला है यह तुम डिजर्व करते हो इसके बाद हो यहाँ से चले गए फिन का एक्जिविशन बहुत ही सक्सेस्फुल था उसकी सारी पेंटिंग सोल्ड होके वो मिलिनियर बन चुका था वो हमसे कहता है कि मैंने सब कुछ तो पा लिया पर फिर भी मेरे पास कुछ भी नहीं था जिन लोगों से मैं प्यार करता था उन्हें मैंने हर्ट कर दिया रात में वो फिर एस्टेला के घर पर पहुझ गया बाहर खेड़की पर उसे उसकी शैड़ो देखी है वो चिलाता है कि देखो अब मैं अमिर बन गया क्या तुम्हें यहीं नहीं चाहिए था मुझे में जो भी स्पेशल है इस सब कुछ तुम्हारी वज़े से है वो फिर उपर आ जाता है खिड़के में एस्टेल नहीं तो नौरा थी फिन ने बुझा कि एस्टेल लगा है नौरा ने का कि उसके शादी होगे नौरा ने फिर उससे सब कुछ रियालिटी बताए वो कहती है कि आदमियों को किस तरीकी से ट्रीट करना है किस तरीकी से मैनुपलेट हो करें यही डेनी में बचपन से एस्टेल को दे रही थी तुम सिर्फ उसके लिए प्रैक्टिस थे हैं मैने तुम्हें वान किया था कि उससे प्यार मत करना वो तुम्हारा दिल ही तोड़ेगी जब तुम नियॉक में आए तब उसका बॉइफरेंड उससे कमिट नहीं कर रहा था तुम्हारे साथ रिलेशन्शिप का प्रिटेंड करने के बाद उसके बॉइफरेंड को उसकी गलती रेलाइस हुए मैरेज करने के लिए भी उसने सिर्फ तुम्हें यूज किया फिन को इस सब सुनकर बहुत दर्थ हुआ वो नोरा के पास आता है उसका हाथ उसने अपने दिल पर रखने के लिए कहा वो गहता है अब मेरा दिल तूट चुका है जिस तरीके से नोरा का फियांसो से छोड़ कर गया था उस हार्ट ब्रेक में वो पागल होकी उसी तरीके से फिन का भी हार्ट रेक हुआ है नोरा ने अपनी गलती रेलाइस की उसे बहुत बुरा लगा पर अब बहुत ही जादा लेट हो चुका था एस्टेल अपने हस्बंड के साथ एक अलग कंट्रे में चली जाती है आज राज जब फिन अपने घर पर आया तो नीचे कुछ लोग एक आदमी का वेट कर रहे थे इनकी बातों से उसे पता चला कि उस आदमी को मार डालेंगे एक आदमी बिल्डिंग में छूप रहा था तो फिन ने उसे अपने घर में आने के लिए कहा हम देखते हैं कि आदमी वही क्रिमिनल है जिसे बच्पन में फिन ने हिल्प की थी फिन उसे फर्सली पहचान नहीं पाता फिन से बात करने के बाद सक्से जानने के बाद एक क्रिमिनल उस पर बहुत ही ज़ादा प्राउड था फिन ने अभी भी उसे पहचाना नहीं था तो एक क्रिमिनल बच्पन में उसने फिन को जिस तरीके से पकड़ा था उसी तरीके से फिर से पकड़ लेता है फिन ने उसकी आखोसे उसे पहचान लिया फिन आज भी उससे बहुत डर रहा था वो इसे जाने के लिए कहता है क्रिमिनल ने कहा मैंने बुलिस को कॉल किया है थोड़े टाइम में यहां से मैं चला जाओंगा क्रिमिनल ने सारी पेंटिंग्स देखी उसमें फिन ने उसकी भी एक पेंटिंग बनाए हुई थी वो गहता है तुम कितने बड़े हो चुके हो मैं तुम पर बहुत ही प्राउड हूँ जब वो जा रहा था तो उसने कहा कि लॉयर ने बहुत अच्छा काम किया यह उसी लॉयर के बारे में बात कर रहा था जिसकी वज़े से फिन आज यहा है फिन को क्लियर हो जाता है कि इसी क्रिमिनल ने उसे सारे बैसे दिये थे वो फिर उसके साथ क्या गहता है हम पीछे के दर्वाजी से निकल जगते है क्रिमिनल गहता है कि हम मैं पैरिश जाने वाला हूँ वहाँ की लटकिया, वहाँ के नजारे बहुत ही अच्छे है वो जाने के लिए एक साथ रेड़ था ये चलते चलते स्टेशन पर आये पर जो लोग क्रिमिनल को ढूंड रहे थे वो भी वहाँ पर भोज गये थे ये जलती से ट्रेन में चड़ जाते है क्रिमिनल कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना चाहिए हम दोनों बहुत एंजाइ करेंगे पर तब ही हम देखते हैं जो लोग इसे ढूंड रहे थे ये ट्रेन में भी चड़ चुके थे ये आकर क्रिमिनल को मार डालते है मरते मरते क्रिमिनल सब कुछ बताता है कहता है मैंने लाइफ में बहुत सारी गलत चीज़े की पर सिव एक भूत अच्छी चीज़ की थी तुम्हें न्ययॉक भीजना मेरे पास भूत सारे पैsm से थे इस सारे मैंने तुम्हें दे दीये है हमाइशा तुम आर्टिस की लाइफ जीना इसका मतलब है Finn का सारा आर्ट एक क्रिमिनल नहीं बाय किया था एक इलीगल वेसे अपने सारे पैसे उसने Finn को दे दिये Finn की बज़पन की ड्राइंग बुक आज भी क्रिमिनल के पास थे उसे पता था कि बहुत अच्छा ड्राइंग करता है उसने Finn का ड्राइंग पच्पन में पहचान लिया था Finn को बहुत बुरा लगा उसी के बास क्रिमिनल की डेथ हो गए आज फिन का सबसे बड़ा हार्ट ब्रेक हुआ था पर उसी ये भी पता चला कि लाइफ ने उसे और एक चांस दिया है पर क्रिमिनल चाहता था कि Finn हमेशा खुश रहे वो उस पर प्राउड था फिर इसके बाद Finn अपने घर पर जाता है जोग को उसने हट किया था उसके पास फिर से वापस जाकर अपनी रिलेशनशिप सुधार लेता है जो पर भी अप Finn की कोई भी responsibility नहीं तो उसने भी अपनी new family create कर ली है वो भी कुछ था इसके बाद Finn पैरिस चला गया था बहुत सालों बाद जब फिर से अपने टाउन में वापस आया तो फिर से नोरा का house देखने के लिए जाता है उसकी update हो चुकी थी इस जगा अपर कुछ और बनने वाला था जेस garden में Estelle उसे first time मिली थी उसी पर उसे याद करता है पर तभी एक छोटी से लड़की वाँ खेल रही थी उसी का पीछा उसने किया वो actual में Estelle की बेटी है Estelle भी इस घर को last time देखने के लिए आय हुई थी फिन को पता चलता है कि Estelle का अब डिवास हो चुका है Estelle फिन से मिलकर खुश थी फिन अब और भी famous artist बन चुका है उससे कहती है आज कल में तुम्हारे बारे में बहुत सोच रही थी उसने उसके साथ जो भी किया इस सारी चीज़े उसे regret कर दिया वो बुशती है क्या तुम मुझे कभी माफ कर सकते हो फिन कहता है क्या तुम मुझे जानती नहीं वो हमेशा उससे प्यार करता रहा है वो कभी भी उस पर गुसा नहीं हो सकता इन दोनों ने एक दूसरी का हाथ थाम लिया अब ये first time reality में एक साथ थे इसके पीचे और कोई प्लान नहीं था यही बरे movie end हो जाती है एस्टल एक faulty character थी वर फिन ने उससे हमेशा बहुत प्यार किया धोका होने के बाद भी फिन finally उसे माफ कर ही देता है एस्टल जैसी भी हो ये फिन के लिए complete है ये story जब वो बता रहा था तो उसे लगता है कि उसका एस्टल के लिए प्यार यही enough है उसे प्यार करे या नहीं finally अपने प्यार की journey में उसे एक राहत मिली इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बिल नोटिवेशन आइकोन दमने मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक कि लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया